हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और मेरा नाम है virad dubey और मैं आप लोगों से आज एक बहुत ही खास विषय पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हुआ हूं। दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि जो आपका ये बैच है इसके बारे में संभवतः अभी तक आपने सुन लिया होगा, जिन लोगों ने नहीं सुना है उन, उनको भी अभी इसके बारे में बता दूंगा। लेकिन आपको मालूम है कि StudyIQ IAS के प्लेटफॉर्म पे प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैचेस शुरू हुए हैं, P2I batch शुरू हो रहे हैं और ये P2I batch शुरू हो रहे हैं 19 जून से। आपको मालूम है आज 17 तारीख है, दो दिन बाद इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। तो मैं चाहता हूं कि आप इन दो दिनों में अधिक से अधिक संख्या में जुड़े हमारे साथ। अभी तक बहुत सारे लोग ऐसे भी जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ सकते हैं। तो प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच है क्या, इसके बारे में तमाम माध्यम से आपको जानकारी दी गई थी, लेकिन मैं भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो इसमें बताना चाहता हूं आप लोगों को, जिसमें आप एडमिशन लेंगे तो आपको क्या सुविधा मिलेगी, किस प्रकार की सुविधाएं मिलेंगी, वो हम सेशन के अंत में बता देंगे। लेकिन इस सुविधा में एक सबसे अद्वितीय सुविधा है और वो ये है कि आपको इसमें निःशुल्क आवासीय कार्यक्रम के साथ जुड़ने का मौका मिलेगा। तो ये जो निःशुल्क आवासीय कार्यक्रम है ये क्या है, इसको अगर हम जानने का प्रयास करें, निःशुल्क आवासीय कार्यक्रम क्या है, निःशुल्क आवासीय जो कार्यक्रम है ये क्या है, इसके बारे में अगर हम आपको बताएं तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें जो सुविधा है खास वो ये है कि आपको अपनी मुख्य परीक्षा, अपनी मुख्य परीक्षा एवं साक्षात्कार के लिए, मुख्य परीक्षा और जो साक्षात्कार है, साक्षात्कार, साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू और मेंस, मुख्य परीक्षा यानी कि मेंस, इसमें इसके लिए आपको दिल्ली में हमारी जो सुविधाएं हैं वो आपको दी जाएंगी। हमारे साथ पढ़ने का आपको मौका मिलेगा और अपने डाउट्स क्लियर करने का मौका मिलेगा। तो दिल्ली में हमारे साथ जुड़ने का मौका आपको यहाँ पर मिलेगा, लेकिन इसी शर्त पर कि आप जब प्रारंभिक परीक्षा क्या कर लें, प्रारंभिक परीक्षा जो है जिन्होंने उत्तीर्ण करी हो, प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण हो, तो जिनको मुख्य परीक्षा में बैठने का अवसर मिला होगा वो इस इस सुविधा का लाभ उठा पाएंगे। तो अब मुद्दा ये है कि ये कैसे हो कि हम प्रारंभिक परीक्षा को क्लियर करके मुख्य परीक्षा में बैठने का हमारा जो प्रयास है वो सफल हो। यानी बेसिकली हम आज के इस टॉपिक में यही डिस्कशन करने वाले हैं कि आखिर दिल्ली आने का जो Road Map है, दिल्ली आने का दिल्ली आने का Road Map.
ये रोड मैप जो है आपको कैसे मिलेगा, इसके लिए हमें कैसे मेहनत करनी है, यानी हम आप सब लोगों को निःशुल्क आवासीय सुविधा यानी कि जो फ्री रेजिडेंशियल प्रोग्राम है वो हम आपको दे रहे हैं, लेकिन ये सुविधा का लाभ आप कैसे उठाएंगे उसके लिए आपको क्या करना होगा, आज के इस टॉपिक में हम ये समझने वाले हैं। देखिए, ये बिल्कुल साधारण सी बात है कि जो लोग हमारे P2I batch के साथ जुड़ेंगे, यानी कि प्रीलिम्स टू इंटरव्यू, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि इस फीचर पर अगर कोई ध्यान नहीं देगा तो उससे चीज़ें मिसिंग होनी लाजमी है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि इस पूरे के पूरे लेक्चर को अंत तक, आखिरी तक जरूर देखिएगा ध्यान से, आपके लिए जरूर ये बेनिफिशियल होगा। देखिए, P2I का मतलब हो गया प्रीलिम्स टू इंटरव्यू, यानी कि प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू यहां तक कि हमें आपको तैयारी करानी है, बीच में आपका मेंस भी आएगा। तो अब हम इसमें जो इस प्रीलिम्स के बाद में जो मेंस है और जो इंटरव्यू है उसके लिए तो आपको यहाँ पर बुला रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप आएंगे कैसे, कैसे इस यहाँ तक का सफ़र आप कैसे तय करेंगे? क्या यहाँ तक के सफ़र में जो हम आपको बार बार बोल रहे हैं कि प्रीलिम्स आपको निकालना है और निकाल करके यहाँ पर आना है, तो क्या आपको प्रीलिम्स निकालने के लिए हम अकेले ही छोड़ देंगे या इसमें भी हमारा कुछ सहयोग होगा? तो मैं आपको बता दूं कि इसका प्रोसीजर बहुत सिंपल सा है। आप सब लोगों को मालूम है कि 19 जून से, आगामी 19 जून जो है, यहाँ से हमारी कक्षाएं जो है वो शुरू हो जाएंगी, कक्षाएं प्रारंभ। अब ये जो कक्षाएं प्रारंभ होंगी ये किस माध्यम में होंगी, ये कक्षाएं प्रारंभ होंगी या किस मोड में चलेंगी, अगर हम उसकी बात करें तो ये ऑनलाइन होगा, ऑनलाइन। और चूंकि मैं आप लोगों को फाउंडेशन बैचेज में, आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो फाउंडेशन बैचेज में भी जुड़े हैं हमारे साथ में, तो उनको मैंने ऑनलाइन पढ़ाया हुआ है। अभी कुछ ही दिन पहले ही मैंने हिस्ट्री कंप्लीट करी थी, शानदार तरीके से बच्चे वहाँ पर जुड़े थे हमारे साथ, उनके साथ हिस्ट्री कंप्लीट हुई है। तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आपको क्या सुविधा मिलने वाली है कि इसमें आपको डेली यानी कि प्रतिदिन जो है नियमित कक्षाएं मिलेंगी, प्रतिदिन यहाँ पर आपको कक्षाएं मिलेंगी। और जब ये कक्षाएं आपको मिलेंगी तो प्रतिदिन दो से ढाई घंटे या ढाई से तीन घंटे के आसपास आपको ये क्लासेस डेली देखने को मिलेगी, ठीक है। उसके अलावा इसी जो क्लास को आप पढ़ रहे होगे उसी के आपको नोट्स भी आपको मिलेंगे, और ये नोट्स जो हैं वो दो तरीके से होंगे, एक तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में दिया जाएगा, ठीक है, और एक आपका पीडीएफ ही होगा लेकिन वो जो है आपके हैंड रिटन नोट्स होंगे, हैंड रिटन नोट्स, जिनको आप कह सकते हो हस्तलिखित नोट्स। तो ये हस्तलिखित नोट्स के अलावा दूसरे पीडीएफ जो हैं स्टडी मटेरियल के रूप में वो भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे निश्चित तौर पर। ये तो आपका डेली बेसिस पे काम होगा। इसके अलावा इसमें भी आप लोगों को जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो आपके कराए जाएंगे, ठीक है। जो प्रैक्टिस सेशंस होते हैं वो प्रैक्टिस सेशंस आपके होंगे, वीकली जो क्लास टेस्ट होते हैं वो वीकली क्लास टेस्ट वगैरह उसी तरीके से चलेंगे।
तो ये एक बहुत ही बड़ा आपके लिए सहायता है कि ऑनलाइन भी हम आपसे आपका पूरा सहयोग करके आपसे प्रीलिम्स एनी how clear कराने का प्रयास करेंगे। ठीक है, आपके साथ हम पूरी मेहनत करेंगे, लेकिन ये जो प्रयास है ये आपके साथ ऑनलाइन मोड में होगा। आप अपने घर में, लाइब्रेरी में, स्टडी रूम में, जहां भी बैठ के पढ़ते हो आराम से पढ़ सकते हो। इस क्लास में भी आपसे लाइव डिस्कशन जो है, लाइव जो डिस्कशन है वो करने का आपको फैकल्टी के साथ में मौका मिलेगा। यानी जो टीचर आपको क्लास में पढ़ा रहे हैं आपको माइक ऑन करने का एक्सेस देंगे। आप अपने फ़ोन का या लैपटॉप का जिस डिवाइस पे आप पढ़ रहे हैं उसमें स्पीकर और माइक की सुविधा होगी, आप उसे ऑन करेंगे और डायरेक्टली बात कर पाएंगे वन टू वन, तुरंत, जैसे फ़ोन पे बात करते हैं वैसे ही आप। और इसमें जो है आप एक सुविधा होती है कैमरे की भी। जनरली बच्चे जो है वो कैमरे ऑन नहीं करते हैं, ठीक है, लेकिन आ, कैमरा भी ऑन करके आप अपने फेस के साथ भी बात कर सकते हो और हमारा फेस और हमें तो आप देखेंगे ही देखेंगे। तो ये एक तुरंत का तुरंत सोल्यूशन देने की सुविधा है। मैंने तो बहुत अच्छी तरीके से सुविधा का इस्तेमाल किया था। मेरे जो स्टूडेंट्स थे, मुझे मालूम है कि इस चीज़ को लेकर के काफ़ी ज़्यादा उनको संतोष था, लेकिन कुछ नाराज़गी भी थी। नाराज़गी इस स्तर पर थी कि मैं बात जब उनसे करता था तो एक एक घंटे तक भी कभी कभी बात हो जाती थी। तो ये होता था कि अब आज का सेशन तो हमें रोकना पड़ेगा, यानी इतने सारे लोगों के मन में जिज्ञासाएं रहती थी, उन जिज्ञासाओं को शांत करने में कभी कभी समय की कमी पड़ जाती थी। तो उनका नंबर अगले दिन आता था, तो वो थोड़ी सी नाराज़गी रहती थी कि ये आ, सर आज हमारा डाउट आपने नहीं लिया। पर ये नाराज़गी बड़ी संतोषजनक होती थी हमारे लिए, मेरे लिए अगर हम बात करें तो। आप भी इस तरीके से जुड़ सकते हैं, इन सब चीज़ों का लाभ उठा सकते हैं। और ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, ये जितने भी फैक्टर्स आपको यहाँ पर बताए हैं, इनफैक्ट ये ही महत्वपूर्ण फैक्टर हैं जो आपको प्रीलिम्स जो है वो क्वालिफाई कराएंगे, ठीक है। और लेकिन इसमें डेडिकेशन की जरूरत होगी, नियमितता की जरूरत होगी। आप डेली बेसिस पर आएँ, नियमित रूप से आएँ, रिवीजन करें, अगले दिन वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं या डायरेक्टली भी आप देख सकते हैं अपने जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर। तो आज आप लाइव क्लास करोगे, अगले दिन आपको उसका रिकॉर्डिंग सेशन भी मिल जाएगा। तो बाय the way अगर कुछ मिस भी हो जाता है, जैसे कभी डेटा ही नहीं चला या कभी आप नहीं आ पाए क्लास में, कहीं बिजी रह गए, तो अगले दिन आपको वो लाइव क्लासेस मिल जाएंगी, एज इट इज मिल जाएंगी। तो इनका आपको बखूबी इस्तेमाल करना है, इन सुविधा का, इस सुविधा का आपको बहुत ही बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना है। अगर आप इस सुविधा का इस्तेमाल करते हैं तो निस्संदेह आप जो है वो प्रारंभिक परीक्षा जो है इसे क्रैक करेंगे। अब अगर आप इसे क्रैक कर लोगे तो फिर आपके पास में अपने तरफ से खर्चा करने का या अपनी तरफ से कुछ भी करने का आप ऑप्शन जो है वो बहुत ही आ, मतलब सीमित हो जाएगा। सीमित इस प्रकार से हो जाएगा कि अब आप हमारे निगरानी में आ जाएंगे और आपको यहाँ दिल्ली बुला लिया जाएगा। So exactly what is the road map to come Delhi is that कि आप अब प्रीलिम्स जो है वो बहुत अच्छी तरीके से पढ़ें, हमारे साथ, हमारी सुविधाओं के साथ में आप प्रीलिम्स पढ़ें और प्रीलिम्स पढ़ करके, और इसको करना है एनी how, ये एक टास्क के रूप में भी आपको रखना चाहिए। तो एक तो टास्क ये भी होता है स्टूडेंट्स का कि हमें प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है, उसके साथ साथ इसलिए भी एक दूसरा टास्क जोड़ लीजिए कि आपको हमारे साथ भी जुड़ना है, आकर के दिल्ली आना है, दिल्ली आना है सिर्फ आपको, बस इतना ही आपको अलग से अपना जो है वो खर्चा करना है। अपना बोरिया बिस्तर जो भी है वो बांधिए और बांध करके एकदम दिल्ली आ जाइए। उसके बाद आपका रहना खाना, देखिए स्टूडेंट्स को क्या चाहिए, पढ़ाई, किताबें और रहने खाने की सुविधा। तो पढ़ाई भी हम आपको दे रहे हैं, किताबें भी हम आपको दे रहे हैं और रहने खाने की सुविधा भी हम आपको दे रहे हैं। ये सारी सुविधाएं आपको यहाँ पर मिलेंगी और बहुत ही शानदार तरीके से मिलेंगी। आप इसलिए यहाँ पर आकर के पढ़ाई बहुत ही अच्छी तरीके से कर सकते हो। बिल्कुल पढ़ाई वाला माहौल होगा, टीचर्स अवेलेबल होंगे, मेंटर्स अवेलेबल होंगे, आपको गाइड करने वाले लोग वहां पर अवेलेबल होंगे, आपका स्टूडेंट का एक हेल्दी ग्रुप होगा जो जिसमें आप अच्छे से डिस्कशन कर सकते हैं। वो सारी चीजें आपको वहां पर मिलेंगी। अब इस प्रीलिम्स को निकालने का जो तरीका है उसको भी मैं आपको बता देता हूं कि हमारे जो ये जो P2I batch है, इस P2I batch में इसको पूरी तरीके से अगर देखा जाए तो P2I batch का भी एक रोड मैप है जिसको हम लोगों ने फोर स्टेशंस में ब्रेक किया हुआ है। उन फोर स्टेशंस के ऊपर भी मैं चर्चा कर लेता हूं भी आपके सामने। जैसे यहां पर अगर आप इसको देखो, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूं आपको, अब आपको इजीली दिख रहा होगा। तो ये जो रोड मैप आप देख रहे हो, ये जो रोड मैप आप देख रहे हो यहाँ पर देखिए StudyIQ के साथ में, तो इसमें स्टेप वन में देखिए, स्टेप वन, स्टेप वन आपके लिए बहुत ज़्यादा खास है। स्टेप वन जो है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, बहुत ही ज़्यादा खास है। ज़रा देखिए, जून, क्योंकि 19 जून से बैच शुरू होने वाला है, तो 19 जून से लेकर के जनवरी 2024 तक, जनवरी 2024 तक इसमें प्रीलिम्स और मेंस फाउंडेशन का निर्माण होगा। ठीक है, तो आपको जो क्लासेस मैंने आपको बताया ना, ये ये जो सुविधा आपको मैंने यहाँ पर बताई ये वाली, इसमें यही चीज है जिसमें आप ऑनलाइन जुड़ करके हमारे साथ प्रतिदिन नियमित कक्षाएं कर, करेंगे। और ये जो कक्षाएं होंगी ये फाउंडेशन से लेकर के फाउंडेशन से लेकर के मेंस तक के स्तर की होंगी। हर चैप्टर को हमने इसी तरीके से डिजाइन किया हुआ है जिसमें आप प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी के साथ साथ मेंस की भी तैयारी कर सकते हो। और अगर आप वेरी फर्स्ट डे तैयारी करने आए हैं, बिल्कुल पहले दिन तैयारी करने आए हैं, तब भी आपके लिए बैच बहुत ही लाभकारी होगा। इनफैक्ट उनके लिए तो बहुत ही ज्यादा लाभकारी होगा। तो वही चीज मैं आपको बता रहा था कि इसमें प्रीलिम्स और मेंस फाउंडेशन की बारी रहेगी। इसमें आपका प्रीलिम्स और मेंस जो है वो तैयार होगा अच्छी तरीके से। और ये कब तक होगा? जनवरी तक, जनवरी तक।
अब देखिए यही चीज इंपॉर्टेंट है, जो मैप मैंने आपको जो क्वेश्चन यहां पे किया कि दिल्ली आने का रोड मैप क्या होगा, तो दिल्ली आने के रोड मैप में एक स्टेप तो मैंने ये बताया, दूसरा स्टेप जो मैं आपको बता रहा हूं वो यही है, वो ये है। इसमें आप जरा सेकंड वाले फेज में जाइए, ये तो फर्स्ट था, सेकंड जो स्टॉपेज है हमारा उस पर क्या चर्चा हो रही है जरा वो देखिए। इसमें हम जनवरी से अपना जो मॉड है या पढ़ाने का जो तरीका है वो हम बदल देंगे, यानी कि एक परंपरागत तरीका हम लेकर के चलेंगे जनवरी तक, जून से लेकर के जनवरी तक, लेकिन जनवरी के बाद हम अपना तरीका बदल देंगे, क्योंकि अभी जो प्रीलिम्स और मेंस को लेकर के चल रहे हैं, अब क्योंकि आगे सबसे पहले हमारे पास प्रीलिम का दरवाजा है तो हम पूरी तरीके से प्रीलिम्स के ऊपर फोकस्ड हो जाएंगे, यानी कि हम थोड़ा सा मेंस की स्टडी जो है वो अवॉइड करेंगे, पूरी तरीके से मेंस का रिवीजन, पढ़ना, टारगेट करना उसको है नहीं हाउ, क्योंकि वही अगर क्लियर नहीं होगा तो हमको मेंस में बैठने को नहीं मिलेगा, वही क्लियर नहीं होगा तो आपको दिल्ली आने का मौका नहीं मिलेगा, दोनों चीजें, ठीक है। तो आपको मेंस में बैठना है और दिल्ली आकर के पढ़ाई करनी है, तो दोनों के लिए second step is very much important. इसमें देखिए सक्सेस इन प्रीलिम्स लिखा हुआ है, इसको हम लोग एसआईपी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एसआईपी। एसआईपी का फुल फॉर्म ही है कि सक्सेस इन प्रीलिम्स, तो ये टारगेट ही है हमारा। इसमें इस इसमें क्या होगा कि इसमें हम एकदम प्रीलिम्स बेस्ड जो स्टडी है, प्रीलिम फोकस जो स्टडी है वो कराएंगे। साथ ही साथ डेली बेसिस पे आपका बहुत ही शानदार तरीके से आपको इसमें प्रीलिम्स की प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज मिलेंगी, टेस्ट सीरीज, ठीक है। ये जो प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज है ये आपके लिए, मतलब जिसको कहते हैं ना रामबाण टाइप की जो चीज होती है, वो आपके लिए सिद्ध होगी, क्योंकि इसमें हम जो टेस्ट बनाएंगे उसमें हम प्रयास करेंगे। वैसे तो UPSC अगले साल क्या नया लेकर के आने वाला है ये कोई नहीं जानता, लेकिन फिर भी हम स्ट्रेटेजिकली समझ करके करने का प्रयास करते हैं। जैसे इस बार हम लोगों ने ये प्रयास किया था कि जो 2022 में ऑप्शंस इस तरीके से आए थे कि इनमें में से कितने पेयर सही हैं, कितने युग्म सही हैं, दो युग्म, तीन युग्म या चार युग्म, ऐसे करके जो क्वेश्चंस बने थे उनको हम लोग 2022 में भी देखे थे। उसी के आधार पर 2023 में आप देख सकते थे कि जो भी हमारे एमसीक्यू बेस्ड जो क्वेश्चंस हम लोग कराते थे उसमें हमने इनकी संख्या को बढ़ाया था, और एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ 2023 में। आप देखेंगे कि उसमें इस तरीके के क्वेश्चंस आपके बहुत ज्यादा पूछे ही गए। तो एक जो तरीका है सोच का वो हम लेकर के आते हैं। जैसे इस बार कथन और कारण वाले कुछ क्वेश्चंस आए थे, तो हम प्रयास करेंगे कि कथन और कारण वाले क्वेश्चंस के ऊपर भी फोकस रखें, लेकिन अगले साल वो क्या नया देंगे वो तो नहीं पता चल सकता, किसी को भी नहीं पता चल सकता है, तो उसको तो हम लोग आने वाले समय पे ही प्रिपेयर करेंगे। लेकिन उसके लिए जो बेसिक्स हैं वो हम फाउंडेशंस जो है वो तैयार करके रखेंगे। तो ये उसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसके लिए प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज हम आपको यहाँ पर प्रदान करेंगे। इन दोनों यानी कि वन और टू, पहला और दूसरा जो स्टॉपेज है, इन दोनों स्टॉपेजेस पे आप अगर सफलतापूर्वक पहुंच गए और इनको आपने अच्छी तरीके से कवर कर लिया तो निश्चित तौर पे आपका आगे का जो रास्ता है उसमें हम आपका हाथ पकड़ करके आगे आपको लेकर के जाने का प्रयास करेंगे।
अब कोई हाथ छुड़ा के ही भागने का प्रयास करे तो भले ही सफल ना हो, अंततः हमें ऐसा मालूम है कि अगर यहाँ से हम हमने आपका अगर हाथ पकड़ लिया है और फिर आगे सक्सेस तक लेकर के जाने का प्रयास कर रहे हैं और आप भी सफलतापूर्वक हमारे जो चीज़ें हैं उनको फॉलो करते चल रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आपके लिए रोड बहुत ईजी हो जाएगी। ये रोड मैप हमने आपके लिए पहले बनाया है। उसके बाद आपका स्टेप जो है थर्ड आएगा, इसमें हम फिर से मुख्य परीक्षा के ऊपर फोकस्ड हो जाएंगे और फिर हम चले जाएंगे फोर्थ फेज में, और फोर्थ फेज में हम इंटरव्यू को ही फोकस करेंगे। लेकिन थर्ड फेज और फोर्थ फेज जो आपके आवासीय कार्यक्रम में शामिल है, ये प्रोग्राम और ये प्रोग्राम जो आपके आवासीय प्रोग्राम में शामिल है, उस आवासीय कार्यक्रम की सुविधा का लाभ उठाने के लिए इन दोनों स्टेप पे आपको बहुत अच्छी तरीके से मेहनत करनी होगी और ये इन दोनों पर हम मेहनत करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। 19 जून से, आज 17 जून है, 17 जून के बाद 19 जून से हम इस पर बहुत ही शानदार तरीके से तैयार हैं। तो आप सब लोग जरूर जुड़िए। आपको I hope कि अब पता चल गया होगा कि what exactly is the road map to come to Delhi. Delhi आने के लिए आपके लिए वास्तविक रोड मैप जो है वो कैसे आपको करना है। हम पूरी तरीके से प्रिपेयर हैं, हम अपनी तरह से पूरी तरीके से प्रिपेयर हैं। हमारी पूरी बैक एंड टीम आपके साथ में है, फ्रंट एंड टीम आपके साथ में है, टीचर्स आपके साथ में है, मेंटोर्स आपके साथ में हैं, ऑनलाइन जो सुविधाएं हैं आपकी सहायता करने की वो सारी सुविधाओं को हम आपके समक्ष रखे हुए हैं। आपको बस करना क्या है, इस बैच में एडमिशन लेना है और बैच में एडमिशन लेने के लिए क्या करना है वो भी मैं आपको एक बार बता देता हूं। ठीक है, वो भी मैं आपको एक बार बता देता हूं। जैसे यहां पर जरा देखिए, आपको क्या करना है, आपको आपको ये वेबसाइट पे जाना है। आप study I Q dot com लिखोगे, वेबसाइट पे जाओगे। वेबसाइट पे जैसे ही जाओगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल आपको करना पड़ेगा, हल्का सा स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ पर देखिए लिखा है UPSC IAS prelims to interview live P2I pure Hindi batches. In batches में आपको जुड़ना है, ठीक है। और इसके लिए इस पे जरा ध्यान दीजिए, ये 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 लिखा है live online Hindi batch prelims to interview P2I 2024। इस पे आपको क्लिक करना है, इस वाले बैच पे आपको क्लिक करना है। जब आप इस बैच पे क्लिक करोगे, ठीक है, अब आप जब इस बैच पे क्लिक करोगे तब आपका ये अगला जो आ, कह सकता हूं मैं जो स्टेप है वो ओपन होगा। इसमें आप देख सकते हैं नीचे जब जाएंगे तो आपको about authors, demo videos, course content, frequently asked questions और प्राइसिंग के बारे में ये बने हुए टैब्स, इसमें से जो भी जानकारी आपको चाहिए वो जाकर के देख सकते हो। डेमो वीडियोस वगैरह सब पड़े हुए हैं इसमें। बाय नाउ का ऑप्शन है, आप बाई करेंगे यहाँ से, लेकिन उसके पहले मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे आप तो यहाँ पर पीडीएफ व्यू करने के लिए आएगा, ऐसे करके इस पर क्लिक करके आप अपना पीडीएफ ओपन कर करके देख सकते हो कि क्या सुविधाएं इसमें दी गई हैं, ठीक है। इसको पूरा पढ़ सकते हैं आप, इसी को मैं अभी थोड़ी देर पहले दिखा रहा था। इसमें रोड मैप भी आपके बने हुए हैं, आप उसको बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ इसमें क्या दूसरी सुविधाएं हैं वो सारी सुविधाएं भी इसमें दी हुई हैं, इसके ऊपर हम अलग से डिस्कशन कर लेंगे।
या फिर आपने देखा भी होगा इन सब चीज़ों को, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे कि आपको इसमें आ, पूरा का पूरा सिलेबस दिया हुआ है कि हम कैसे कवर करने वाले हैं, किन किन फैकल्टीज़ के द्वारा हम इसको कवर करेंगे और कैसे कवर करेंगे, ये सब चीज़ें भी हमने दी हैं। ये बुक्स आपको निःशुल्क प्रदान की जाएंगी, ठीक है। ये कुछ बुक्स हैं जो अभी छप चुकी हैं, जो आपके पास पहुंचेंगी, और कुछ अन्य पुस्तकें भी आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। आप घबराएं नहीं कि सर मेरे पास तो दो ही किताब आई, चार ही किताब आई, सब पहुंच जाएंगे आपके पास धीरे धीरे करके बिफोर टाइम। ये हमारे सभी फैकल्टी मेंबर्स हैं जो आप लोगों को ये सारी सुविधाएं प्रदान कराने में मदद करेंगे। तो ये है समय सारणी। इस समय सारणी के अकॉर्डिंग हमारी क्लास 19 जून से शुरू हो जाएगी। 20 जून से हम प्रॉपरली अपनी क्लास भारतीय राज्य व्यवस्था के साथ अमरेंद्र पांडे जी के साथ में शुरू कर देंगे। तो आप इसके लिए बिल्कुल निसंकोच तैयार रहें, निस्संदेह तैयार रहें, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप पहले देख लें, उसके बाद जो है आप यहाँ से क्या करिए, बाय नाउ का जो ये ऑप्शन आ रहा है, इस बाय नाउ पे आप क्लिक कर दीजिए। जब आप बाय नाउ पे क्लिक करेंगे आपसे मोबाइल नंबर मांगेगा, कंटिन्यू करिएगा और फिर आराम से आप इसको परचेज कर सकते हैं। बेसिकली इसको परचेज करने में जो आपको ध्यान रखना है वो ये है कि आपको ये कोड इस्तेमाल करना है, ठीक है। ये कोड का इस्तेमाल अगर आप नहीं करेंगे तो आपको ये बहुत महंगा पड़ेगा कोर्स जो है, इसलिए आप इस कोड का इस्तेमाल ज़रूर करिए जो कि है विरद लाइव। और विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करते ही आपकी बैच फी जो है वो 29,999 हो जाएगी। तो अगर आप मेरे द्वारा पढ़ाए गए प्रोग्राम्स को पसंद करते हैं, मेरे द्वारा पढ़ाई गई स्टडी को आप पसंद करते हैं, मेरे तरीके को पसंद करते हैं, तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप मेरे इस कोड का इस्तेमाल करेंगे और कोड का इस्तेमाल करके 19 जून से पहले अपनी सीट में इनरोलमेंट ज़रूर कर लेंगे। किसी भी प्रकार की असुविधा हो रही है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हो हमारे टेलीग्राम पर, ठीक है। आप हमसे हमारे टेलीग्राम पर संपर्क कर सकते हो, Virad V I R A D dot Dubey, इस नंबर इस पे संपर्क करके, ठीक है। या फिर आप हमारे इंस्टाग्राम पे भी संपर्क कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप हमारे इंस्टा पे भी संपर्क कर सकते हैं। और इंस्टा पे भी हमारा यही आईडी है V I R A D dot Dubey. या फिर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, सबसे अच्छा तरीका है। और ईमेल करने के लिए आप लिखेंगे Virad V I R A D dot Dubey D U B E Y at the rate study I Q study I Q dot com, ठीक है। तो आप हमें यहाँ पर मेल भी कर सकते हो। किसी भी प्रकार की असुविधा हो रही है, ऐप ओपन नहीं हो रहा है, या फिर आप कूपन कोड लगा रहे हैं और कूपन कोड सही से अप्लाई नहीं हो रहा है, या फिर कोई दूसरी भी सुविधा कोई आप पूछना चाहते हो पर्सनली।
तो आप मुझसे यहाँ पर संपर्क करके पूछ सकते हो। लेकिन कुछ भी करिए, 19 जून से पहले आप एडमिशन जरूर ले लीजिए, क्योंकि 2024 आपके सपनों का वर्ष हो सकता है UPSC क्लियर करने के माध्यम से। आप सभी लोगों को अनंत शुभकामनाएं देता हूं मैं, जिससे कि आप अपने इस प्रोग्राम में सफल हों, आप अपने UPSC की जर्नी को सफलतापूर्वक निभा सकें, उस जर्नी को पूरा कर सकें और अंततः अपने लक्ष्य तक पहुंच सकें, खासकर हमारे साथ। इसी उम्मीद के साथ फिर मुलाकात करेंगे किसी नए वीडियो में नए तरीके की जानकारी लेकर के। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.